मैनपुरी समेत उत्तर प्रदेश में तीन उपचुनाव हो रहे हैं। तीनों अपने अपने ढंग से महत्वपूर्ण हैं। एक मुलायम सिंह जी का इलाका है, एक आज़म खान का इलाका है और एक पश्चिमी उत्तर प्रदेश में लिटमस टेस्ट मान लीजिए आप उसको, खतौली। और उत्तर प्रदेश में मोटे तौर पर चार प्रमुख राजनीतिक दल हैं, भाजपा, सपा, बसपा और कांग्रेस। मोटे तौर पर, बाकी और भी दल हैं लेकिन प्रमुख दल ये है। लेकिन मजे की बात ये कि इन तीनों बेहद महत्वपूर्ण उपचुनावों में जिनकी गूंज दूर तक जाएगी, जिनके राजनीतिक संदेश दूर तक जाएंगे, उन महत्वपूर्ण उपचुनावों में दो दल यानी 50% अलग हो गए। बोले जी हम भाग नहीं लेंगे, हम नहीं खेलेंगे, ना बसपा ना कांग्रेस। तो अब मामला बना सीधी लड़ाई का, भाजपा वर्सेज समाजवादी पार्टी। अब बसपा किसके के न लड़ने से लाभ किसको, हानि किसको, ये एक विषय। कांग्रेस के न लड़ने से हानि किसको, लाभ किसको, वो एक विषय। और एक और भी महत्वपूर्ण बात है जिस पर शायद गौर नहीं किया गया होगा, बिहार विधानसभा चुनाव से लेके अभी हाल में हुए उपचुनाव बिहार के वो और उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव, असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी इस आरोप से घिरी रही कि वो भारतीय जनता पार्टी की मदद के लिए अपने कैंडिडेट उतारती है। लेकिन उत्तर प्रदेश के इन तीन बड़े उपचुनावों में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी भी नहीं अपना कैंडिडेट खड़ा कर रही और इन उपचुनावों में शिवपाल यादव की प्रसपा भी उम्मीदवार खड़ा नहीं कर रही। यानी हर तरह से, हर कोण से, हर आयाम से लड़ाई सीधी भाजपा और सपा में, टक्कर सीधी। ना कोई बहाना बनाने का स्कोप इधर बचेगा, ना बहाना बनाने का स्कोप उधर बचेगा कि इन्होंने कैंडिडेट खड़ा कर दिया इसलिए ऐसा हुआ और इन्होंने नहीं खड़ा किया इसलिए ऐसा हुआ। अब ये किसी के पास स्कोप नहीं होगा। सीधी लड़ाई, एक तरफ एक पक्ष, दूसरी तरफ दूसरा पक्ष। उसी में मैनपुरी का फैसला होना है, उसी में रामपुर का फैसला होना है और उसी में उस खतौली का भी फैसला होना है जिसमें भाजपा के विधायक की सीट इसलिए गई, अयोग्यता उनको अयोग्य इसलिए ठहराया गया क्योंकि मुजफ्फरनगर दंगों में वो एक भाषण उनका था, उसको आधार बनाया गया। तो वहाँ सांप्रदायिक हिंसा, मुजफ्फरनगर दंगा, कवाल कांड कसौटी पर होगा। आप सोचिए, इतने बड़ा उपचुनाव जिसके इतने निहितार्थ, इतने गूढ़ार्थ, और वहां ओवैसी की पार्टी नहीं, वहां शिवपाल की पार्टी नहीं, वहां मायावती जी नहीं, वहां हाथ का साथ नहीं। ऐसा लगता है मानो सबने खाली मैदान छोड़ दिया कि आओ महारथियों दोनों लड़ लो, साफ साफ पता तो लग जाए एक बार कौन कहां खड़ा है, कितने पानी में खड़ा है।